अच्छा इस दौरान जो है जब वो अपनी बात कह रही थी तो उन्होंने नई टैक्स रिजीम के बारे में बात की। फिर ये कहा कि सारी घोषणाएँ जो है जैसे ज़ीरो से तीन लाख तक की या छः से नौ लाख तक की अलग अलग स्ट्रक्चर की बात की। ये नया टैक्स रिजीम और पुराना टैक्स रिजीम ये क्या है?
जी। ऐसा था कि दो वर्ष पहले ये एक टैक्स व्यवस्था लागू की गई थी। पुरानी टैक्स रिजीम में एक व्यवस्था है जिसमें कि आप कुछ रिबेट्स ले सकते हैं, कुछ डिडक्शंस क्लेम कर सकते हैं। वो डिडक्शन आपके इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड हैं, जो सेक्शन 80C से रिलेटेड हैं, आपके 80D से हैं, जो मेडिक्लेम जैसे होते हैं, स्टैंडर्ड डिडक्शन सैलरीड वालों को मिलता है। इसी तरीके से आप हाउसिंग लोन पे
और तो आप ये कह रहे हैं कि जो एटीसी के तहत जो है डेढ़ लाख रुपए तक की तक की रिबेट है और ये एटीडी के तहत जो है पच्चीस हज़ार तक की वह है, वो क्या ओल्ड ओल्ड स्कीम में है वो?
डेढ़ लाख रुपए की रिबेट था, ये पुराने रिजीम में पच्चीस हजार रुपये और सीनियर सिटीजन के लिए ज़्यादा। ये ओल्ड स्कीम में है। और हाउसिंग लोन के इंटरेस्ट पे भी जो छूट हुआ करती थी, जब आप हाउसिंग लोन लेते हैं उसमें जो छूट मिलती है आपको दो लाख रुपए की ब्याज के रूप में, वो ओल्ड स्कीम में है। इतनी छूट जो है आपको मिला करती थी, ये ओल्ड स्कीम है। ओल्ड स्कीम भी अभी है, लेकिन जब ये नया टैक्स कर रिजीम लागू किया गया, इसका उद्देश्य ये था कि आप कोई रिबेट ना मांगें और आपको एक सस्ता कम रेट वाला टैक्स देना पड़ेगा। और ऐसा देखा गया कि दोनों की कंपैरिजन में जो छूट आप लेते हैं और नए टैक्स रिजीम में लोअर टैक्स से जो आप टैक्स देते हैं, उसमें आपको नए टैक्स रिजीम में काफ़ी लाभ होने लगा टैक्स का। जब टैक्स कम आपको देना है तो आपके घर में डिस्पोजेबल इनकम ज़्यादा जा रही है, आपका सामान्य जीवन, रोज का जीवन या आपके घर पे खर्च करने का जो व्यवस्था है वो उससे सुदृढ़ हुई, अच्छी हुई। तो इसकी सफलता देखते हुए मुझे लगता है पिछले दो वर्षों एज ए टैक्स एक्सपर्ट मैं देख रहा हूँ कि बहुत पॉपुलर हुआ।
नहीं, एज एन टैक्स एक्सपर्ट आप ये कह रहे हैं कि जो पुरानी टैक्स रिजीम है और जो नई टैक्स रिजीम है, जिसमें कि पुराने टैक्स में हम लोग जो है वो रेंट क्लेम करते हैं और जो है एक अस्सी सीसी के तहत जो है वो रिबेट क्लेम करते हैं, और दूसरी जो नई स्कीम है उसमें ज़्यादा फ़ायदा जो है वो नई टैक्स के तहत है।
देखिए, पुरानी टैक्स रिजीम में कई तरह के रिबेट्स क्लेम किए जाते थे। वो रिबेट सेक्शन 80 से गवर्न होते थे, चाहे वो आप 80 जी कह लीजिए, 80 डी कह लीजिए। 80 जी डोनेशन के लिए होता है, 80 डी मेडिक्लेम के लिए होता है, 80 सी आपके इन्वेस्टमेंट्स की बात को गवर्न करता है और 80 डी डी भी है इसी तरीके से। तो ये सारे रिबेट एक, और दूसरा जो आप हाउसिंग लोन पे इंटरेस्ट देते थे वो आप क्लेम करते थे इनकम फ्रॉम हाउस रेंटल में, वो सारी चीज़ें लेके कई बार ऐसा देखा गया है कि पाँच से छः लाख तक भी लोग रिबेट अलग अलग मदों में लेते थे। तो पुरानी स्कीम में ये सुविधा थी कि उसको माइनस करके फिर जो पुराना उन्होंने टैक्स स्ट्रक्चर का रेट दिया था उस पर आप टैक्स दें। नए व्यवस्था में की गई कि आप ये डिडक्शंस ना क्लेम करें, आपको एक कम रेट का हायर स्लैब की एक व्यवस्था दी जाती है जिसमें कि आप कम रेट का टैक्स देंगे तो वो बैलेंस करना पड़ता है आपको एक कैलकुलेशन करके कि आपको फ़ायदा कहाँ है। सैलरीड क्लास के लिए खास तौर से ये व्यवस्था काफ़ी कारगर हुई और फ़ायदेमंद।